Hello student, welcome to study of commerce. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं International Business की। यूनिट फर्स्ट जो है हमारी बिजनेस एनवायरनमेंट और international business UGC NET commerce के लिए। तो उसमें आज हम International Business वाले चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके पहले मैंने आपको बिजनेस एनवायरनमेंट पढ़ाया है काफ़ी डिटेल में और उसके पाँच छः पार्ट्स मैंने अपलोड किए हैं अपने चैनल पे, ठीक है। तो अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो प्लेलिस्ट आपको मिलेगी ugc net commerce के नाम से, तो उसमें आपको यूनिट फर्स्ट के सारे वीडियोस एक साथ मिल जाएंगे। तो पहले आप उसको देख लीजिएगा, फिर ये International Business वाला वीडियो देखने आइएगा तो आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप आगे ही ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हम बात करने वाले हैं International Business की। तो सबसे पहले हम बिजनेस का मतलब समझते हैं। तो बिजनेस का मतलब आपको पता ही होगा वैसे कि बिजनेस का मतलब इतना सा है कि हम जो इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं, हमारी जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं वो दो तरह की होती हैं। एक आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है और एक आपकी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, ठीक है। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी हम ऐसी एक्टिविटीज़ को कहते हैं जिसको करने से हम कुछ रिटर्न में कैश पाते हैं, ठीक है। तो ऐसी एक्टिविटीज़ जिससे हम कुछ बेनिफिट रिटर्न ले रहे हैं वही क्या कहलाती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाती है। तो बिजनेस हमारी एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो कि हम कंटिन्यू करते हैं अपनी लाइफ में और अर्निंग के लिए, ठीक है, अपनी जीविका को चलाने के लिए। तो बिजनेस जब इंटरनेशनल लेवल पे होता है, जब हम एक कंट्री में रह के दूसरी कंट्री में बिजनेस कर रहे होते हैं, दूसरी कंट्री में ट्रेडिंग कर रहे होते हैं, तो वही क्या कहलाता है, International Business कहलाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम इंडिया में रह करके अमेरिका में गुड्स सप्लाई कर रहे हैं, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो वही क्या कहलाएगा, International Business कहलाएगा। जब हम एक ही कंट्री में रह के परचेजिंग या सेलिंग करते हैं, गुड्स को सप्लाई करते हैं, तो उसको हम परचेज या सेल कहते हैं। लेकिन जब हम एक कंट्री में रह के दूसरी कंट्री में गुड्स को परचेज या सोल्ड करते हैं तो उसको हम इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कहते हैं, ठीक है। तो इंपोर्ट करना अपनी कंट्री से दूसरी कंट्री में या फिर एक्सपोर्ट करना अपनी कंट्री से दूसरी कंट्री में, वही क्या कहलाता है, International Business कहलाता है, ठीक है। चलिए अब इसकी डिफिनीशन भी समझ लेते हैं। The term international business refers to exchange of capital, exchange of capital, goods and services across international borders, ठीक है। तो जब हम इंटरनेशनल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे कोई गुड्स, कोई कैपिटल या सर्विसेज एक्सचेंज करते हैं तो वही क्या कहलाता है, International Business कहलाता है। It is the trade of goods, technology, services, knowledge and capital across national borders on a global level between two or more countries. तो यहाँ पे हम गुड्स का ही ट्रेड नहीं करते, हम टेक्नोलॉजी का भी आदान प्रदान करते हैं, हम सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं, हम एक दूसरे को नॉलेज भी शेयर करते हैं, ठीक है। जैसे हम अपने पेटेंट्स, गुडविल ये सब भी शेयर करते हैं।
कैपिटल भी एक दूसरे से शेयर करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी International Business में आ जाती हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं International Business के स्कोप की। उससे पहले हम एक चीज़ और समझ लेते हैं कि मैंने आपको बताया है कि हम इंडिया में रह करके अमेरिका में, ठीक है, हम इंडिया में रह करके अमेरिका में या फिर यूएस में परचेजिंग या सेलिंग कर रहे हैं गुड्स की, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, International Business बोलते हैं। तो हम इंडिया के हैं, ठीक है, हमारा ओरिजिन क्या है, इंडिया। तो हमारे लिए इंडिया क्या हो जाएगी, वो होम कंट्री हो जाएगी, ठीक है, इंडिया हमारी होम कंट्री हो जाएगी। और जिस कंट्री को हम गुड्स इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो हमारी क्या हो जाएगी, होस्ट कंट्री हो जाएगी, ठीक है। तो होम कंट्री वो कंट्री है जहां से हम गुड्स जो है दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और होस्ट कंट्री वो है जो रिसीव कर रही है, ठीक है। चलिए अब आगे समझते हैं scope of international business. Scope से हमारा मतलब है कि International Business का कहाँ कहाँ यूज होता है या किन किन चीजों में International Business होता है, ठीक है, वही क्या कहलाता है, आपका स्कोप कहलाता है। तो अगर हम बात करें तो कुछ मेन स्कोप्स हैं International Business के। एक हो गया आपका international trade, एक हो गया फॉरेन इन्वेस्टमेंट, दूसरा हो गया आपका export and import of merchandise, fourth हो गया आपका कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग एंड आउटसोर्सिंग, और लास्ट है आपका लाइसेंसिंग एंड फ्रेंचाइजिंग। तो चलिए इसको हम डिटेल में समझते हैं। पहला है हमारा international trade. तो इसके नाम से ही क्लियर है कि जब हम ग्लोबल लेवल पे ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, तो वही क्या कहलाता है, international trade कहलाता है। International business includes importing and exporting of goods and services among different countries of the world. तो पूरे विश्व में एक देश से दूसरे देश में जब हम गुड्स या सर्विसेज को इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करते हैं तो वही क्या कहलाता है, international trade कहलाता है, ठीक है। It also includes transferring intellectual properties. तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का ट्रांसफर भी इसमें आता है, जैसे कि कॉपीराइट देना, किसी को पेटेंट देना, किसी को ट्रेडमार्क देना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा फॉरेन इन्वेस्टमेंट। फॉरेन इन्वेस्टमेंट में यहाँ से हमारा विदेश में जो है इन्वेस्टमेंट करने से मतलब है। Foreign investment is an important part of international business. तो ये हमारे International Business में एक महत्वपूर्ण रोल या इम्पोर्टेंट पार्ट है, ठीक है, उसका। Foreign investment is when a domestic investor, ठीक है, when a domestic investor decides to purchase ownership of an assets in a foreign country. तो जब हम अपनी कंट्री में रह के किसी फॉरेन कंट्री की एसेट्स पे अपनी ओनरशिप लेना चाहते हैं या उसको परचेज करना चाहते हैं तो वही क्या कहलाता है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहलाता है, ठीक है। It includes cash flows moving from one country to another. तो ये एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कैश का फ्लो होना इसमें आता है, टू एग्जीक्यूट द ट्रांजेक्शन, ठीक है। तो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कैश का फ्लो होना इसमें आ जाता है। चलिए आगे देखते हैं।
फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हमारी अमेरिकन कंपनी है, वहां से हम कैपिटल इन्वेस्ट कर रहे हैं इंडिया में, ठीक है, तो यही क्या कहलाएगा, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहलाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा exports and imports of merchandise. Merchandise are the goods which are tangible. तो मर्चेंडाइज से मतलब हमारा टेंजिबल गुड्स से है। टेंजिबल गुड्स ऐसी संपत्तियां या ऐसे गुड्स जिसको हम देख सकते हैं और छू सकते हैं, ठीक है। Merchandise export means sending the home countries goods to other countries. तो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट का मतलब होता है कि एक अपनी होम कंट्री से अदर कंट्री में जो है गुड्स को सेंड करना, ठीक है। तो हमारी कंट्री इंडिया है, तो इंडिया हमारी होम कंट्री है, तो इंडिया से अगर हम अमेरिका में गुड्स ट्रांसफर कर रहे हैं, सेंड कर रहे हैं, तो वही क्या कहलाएगा, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट कहलाएगा, ठीक है। Which are tangible, जो कि टेंजिबल होंगे। And merchandise import means bringing tangible goods to the home country. और मर्चेंडाइज इंपोर्ट का क्या मतलब है कि हम अमेरिका से सामान अपने यहाँ मंगा रहे हैं, वो भी टेंजिबल गुड्स मंगा रहे हैं, तो वही क्या कहलाएगा, मर्चेंडाइज इंपोर्ट कहलाएगा। और जब हम अपनी कंट्री में, होम कंट्री में रह करके अमेरिका को गुड्स प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट कहलाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा लाइसेंसिंग एंड फ्रेंचाइजिंग, ठीक है। Licensing means permitting other party in a foreign country to produce and sell goods under trademark, patent, ठीक है। तो लाइसेंसिंग का मतलब क्या है कि आप किसी को परमिट कर रहे हैं, परमिशन दे रहे हैं किसी अदर पार्टी को या फिर फॉरेन कंट्री को कि वो गुड्स और प्रोड्यूस करेगी और सेल करेगी आपके ट्रेडमार्क पे या आपके पेटेंट पे, ठीक है। तो वही क्या कहलाता है, लाइसेंसिंग कहलाता है। Whereas franchising means sell और distribute the branded products in a specific geographical area. जबकि फ्रेंचाइजिंग का क्या मतलब होता है कि हम कुछ ब्रांडेड गुड्स है उसको सेल कर रहे हैं या डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं एक स्पेसिफिक जियोग्राफिकल एरिया में, ठीक है। एक स्पेसिफिक प्लेस पे जा करके हम वो ब्रांडेड गुड्स सेल कर रहे हैं लोगों को। तो जैसे कहा जाता है ना कि इन्होंने इस कंपनी की फ्रेंचाइजी ले रखी है, ठीक है। तो फ्रेंचाइजी का मतलब हो गया कि ये सिर्फ लक्मे के प्रोडक्ट सेल करेंगे, ठीक है। तो लक्मे की फ्रेंचाइजी ले रखी है, ठीक है। तो through its franchising system McDonald's operate first food restaurant in the whole world. तो ये जो मैकडोनल्ड्स के पिज्जा बर्गर वगैरह आते हैं, ये सब फ्रेंचाइजी ली हुई है इन्होंने दूसरी कंट्रियों से, और अब ये यहाँ पे लाके सेल कर रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग एंड आउटसोर्सिंग। अभी ये सारे टर्म्स हम डिटेल में भी आगे समझेंगे, ठीक है। इसमें काफी चीजें आती है तो जो कि हम आगे समझेंगे। तो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग या आउटसोर्सिंग का क्या मतलब है? Contract manufacturing is the process when one business outsources its manufacturing activity to another company, ठीक है। तो एक बिजनेसमैन जब अपनी चीजों को आउटसोर्स कर रहा है, अपनी आउटसोर्सिंग या अपनी एक्टिविटीज को दूसरों को प्रोवाइड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल हम किसी सामान का जो है मैन्युफैक्चर करते थे, उसको बनाते थे और लोगों को बेचते थे। अब हमने किसी और को ये अधिकार दे दिया कि हाँ आप हमारी गुड्स को अपने यहाँ मैन्युफैक्चर करोगे और अदर कंपनियों में सेल करोगे, तो वही क्या कहलाता है, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग और आउटसोर्सिंग कहलाता है। तो इसमें एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है। This business model is regularly used in industries. तो ज़्यादातर ये इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, ऑटोमोबाइल्स हो गया, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, फूड कंज्यूमर्स गुड्स हो गया, ठीक है, इन सब चीज़ों में इसका ज़्यादा यूज किया जाता है। This is outsourcing on a manufacturing level. तो ये मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे आउटसोर्सिंग की जाती है, ठीक है। लाइक आउटसोर्सिंग एम्प्लॉयज, कभी कभी एम्प्लॉयज को भी आउटसोर्स कर लिया जाता है कि हाँ आप उनके यहाँ प्रोड्यूस करते थे, अब वो एम्प्लॉयज आकर के हमारे यहाँ वही चीज़ प्रोड्यूस करें, ठीक है। It lets companies compete in areas that were previously unreachable. तो ये ऐसे एरियाज को कवर करने की कोशिश करती है जो हम अपने यहाँ नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, अनरीचेबल था हमारे लिए। It's a business agreement where one company pays another. तो ये एक तरह का बिजनेस एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें वन कंपनी अनदर कंपनी को पे करती है नेसेसरी कंपोनेंट प्रोवाइड करने के और टू असेंबल फिनिश्ड गुड्स और even manufacture the products in its entirety. तो ये पूरे प्रोडक्ट को खुद मैन्युफैक्चर करती है जो कि दूसरे का था, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट पे। Contract manufacturers are third party providers. तो ये एक तरह के थर्ड पार्टी प्रोवाइडर्स होते हैं and most only work as sub contractors और sell their product to other businesses. तो ये अलग अलग बिजनेसेस को अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं, ठीक है। तो मैं आज हम लोगों ने International Business का मतलब समझा। तो International Business से हमारा मतलब एक कंट्री में रह के दूसरी कंट्री को गुड्स या सर्विसेज प्रोवाइड करना है, ठीक है। आगे और उसके बाद हम लोगों ने सोर्सेज समझे, तो उसमें सबसे पहला हमने international trade समझा, यानी वही सर्विसेज या गुड्स प्रोवाइड करना international trade कहलाता है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट से हमारा मतलब है कि हम अपनी कैपिटल दूसरी कंट्री में ले जाके इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो जाता है। Export and import of merchandise से हमारा मतलब है टेंजिबल गुड्स से, कि हम टेंजिबल गुड्स को परचेज या सोल्ड सॉरी एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करते हैं अनदर कंट्री में, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग से हमारा मतलब हो गया कि हम कॉन्ट्रैक्ट पे दूसरे के सामान को अपने आप मैन्युफैक्चर करते हैं, उसकी आउटसोर्सिंग करते हैं, ठीक है। लाइसेंसिंग और फ्रेंचाइजिंग से हमारा मतलब हो गया, लाइसेंसिंग में हम पूरा लाइसेंस ले लेते हैं दूसरी कंपनी का और उनके गुड्स को अपने यहाँ से सेल करते हैं, ठीक है। फ्रेंचाइजिंग में क्या होता है, हम केवल ब्रांडेड प्रोडक्ट लेके आते हैं और एक फिक्स प्लेस पे या जोग्राफिकल एरिया हम डिसाइड कर लेते हैं कि यहाँ पे आकर के हम ये प्रोडक्ट सेल करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको डिटेल में समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे की और वीडियोस देखने के लिए। Thanks for watching.